हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज इस कंपनी के बारे में। इस कंपनी का क्वार्टर फोर एफ वाई का रिजल्ट आ चुका है सामने। कैसा रहा इस कंपनी का रिजल्ट और क्या इस कंपनी ने डिविडेंड दिया है कि नहीं, इसी के बारे में डिस्कशन करेंगे, तो वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखते रहना। टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज इस कंपनी की बात करें तो कंपनी का कंसोलिडेटेड रिजल्ट आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है। सारी अमाउंट्स है वो करोड़ में बताई गई है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट को कंपेयर करेंगे। ये इस क्वार्टर का रिजल्ट है, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट है, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट है। इसी के साथ साथ इस वीडियो में ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर भी कंपेरिजन करने वाला है। पिछले साल 2022 का 2023 से कंपेरिजन करेंगे। सबसे पहले यार कंपनी की इनकम से शुरुआत करता है तो revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर के अंदर sixty thousand three hundred thirty seven crore rupees का देखने को मिलता है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की इनकम में एक अच्छा जंप देखने को मिल जाता है। बाकी यार इस कंपनी का ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर भी परफॉर्मेंस देखोगे तो यार around one lakh ninety five thousand seven hundred seventy two crore rupees से directly two lakh twenty eight thousand nine hundred seven crore rupees पर कंपनी का इनकम आता हुआ नजर आ जाता है, ठीक है। बाकी इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो कंपनी का एम्प्लॉय की कॉस्ट, अलग अलग सॉफ्टवेयर के लाइसेंस की कॉस्ट, फाइनेंस कॉस्ट एंड अलग अलग कॉस्ट को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंस यहाँ पर forty four thousand nine hundred forty six crore rupees का देखने को मिलता है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की ओवरऑल इनकम के अंदर जिस प्रकार से बढ़ोतरी हुई है ना, वैसे ही एक्सपेंस भी बढ़ा है। तो यार जो यहाँ पर से कंपनी के ओवरऑल ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है तो वो थोड़ा सा इंप्रूव हुआ है। बाकी यार ओवरऑल यहाँ पर से कंपनी का एक्सपेंस एंड इनकम दोनों ही बढ़ता हुआ नजर आ रहा है क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर and year on year base के ऊपर दोनों ही जगह पर, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों को पता होनी चाहिए। बाकी यार इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें, टैक्स एंड एक्सपेंशियल आइटम काटने के बाद कंपनी का नेट प्रॉफिट इस क्वार्टर के अंदर eleven thousand four hundred thirty six crore rupees का देखने को मिलता है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के नेट इनकम के अंदर तो बढ़ोतरी हुई है, उसके बाद कंपनी के प्रॉफिट्स भी बढ़े हैं। मतलब ओवरऑल यहाँ पर से पिछले साल के कंपेरिजन में और क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर दोनों जगह पर कंपनी ने बेहतरीन परफॉर्मेंस किया है और कंपनी कंसिस्टेंसी के साथ लगातार ग्रो कर रही है। ऐसा एक भी क्वार्टर नहीं रहा है पिछले साल के कंपैरिजन में देखने जाए जो यहाँ पर से डाउन रहा हो, ठीक है। तो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया चीज़ है। ओवरऑल यहाँ पर कंपनी टीसीएस अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है और ये कंपनी ने यहाँ पर से टीसीएस के अंदर आप लोगों को यहाँ पर से डिविडेंड का भी अनाउंसमेंट देखने को मिल जाता है। डिविडेंड से पहले बात कर लेते हैं इस कंपनी के अर्निंग पर शेयर के बारे में। अर्निंग पर शेयर इस कंपनी ने यहाँ पर से thirty one point one four rupees का ईपीएस कंपनी ने प्रेजेंट किया है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले बढ़ा है। बाकी यार इस कंपनी के earning per share year on year base के ऊपर भी देखने जाए तो यार ओवरऑल ग्रोथ स्टेज में ही देखने को मिल जाता है, ठीक है। इसी के साथ साथ कंपनी के डिविडेंड की बात करें तो यार कंपनी ने फाइनल डिविडेंड के तौर पर अपने शेयर होल्डर्स को चौबीस रुपये पर शेयर का डिविडेंड यहाँ पर अनाउंसमेंट किया है।
मतलब आप लोगों ने इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट करके रखा हुआ है तो आप लोगों को बहुत ही बढ़िया सा चौबीस रुपये पर शेयर का डिविडेंड आप लोगों के बैंक अकाउंट में पे कर दिया जाएगा, ठीक है। अभी यहाँ पर से जो डिविडेंड की record date and ex date की बात करें तो वो यहाँ पर अभी तक मेंशन नहीं करी गई है। वो यहाँ पर आप लोगों को मैं पहले ही पेज में दिखा देता हूँ। तो फर्स्ट पेज में आप लोग आते हो तो यहाँ पर आप लोग देखोगे तो यार कंपनी की डिविडेंड फाइनल डिविडेंड का जो रिकॉर्ड डेट है ना एक्स डेट है, वो कहीं पर भी मेंशन नहीं करा गया है। कंपनी ने बोला है कि भाई twenty eighth annual general meeting के अंदर कंपनी यहाँ पर से ये जो चौबीस रुपये पर शेयर का डिविडेंड है, इसकी record date and ex date बता देगी, ठीक है। बाकी यार इस इस कंपनी ने यहाँ पर एनुअल जनरल मीटिंग की डेट भी अभी तक अनाउंसमेंट नहीं की है, पर मेरे को ऐसा लगता है आने वाले तीस दिन के अंदर ही अंदर इस कंपनी का एनुअल जनरल मीटिंग है वो यहाँ पर से एग्जीक्यूट कर दिया जाएगा कंपनी के द्वारा, ठीक है। बाकी यार overall TCS Tata consultancy services बढ़िया रिजल्ट अपने शेयर होल्डर्स को प्रेजेंट करती हुई नजर आ रही है। कंपनी का रेवेन्यू वाइज आप लोग परफॉर्मेंस देखोगे तो यार सबसे ज़्यादा जो रेवेन्यू है कंपनी ने यहाँ पर I F S B S I segment I F S I segment जो यहाँ पर banking finance financial services and insurance sector है, वहाँ से कंपनी का सबसे ज़्यादा रेवेन्यू आ जाता है twenty two thousand six hundred twenty eight crore rupees का। वहाँ पर कंपनी का ओवरऑल अच्छा ग्रोथ है। बाकी यार ओवरऑल यहाँ पर ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर भी परफॉर्मेंस देखोगे तो बढ़िया कंपनी ने यहाँ पर किया है, ठीक है। तो ये था यहाँ पर से ओवरऑल टीसीएस का रिजल्ट और आज के दिन कंपनी के शेयर में एक अच्छी तेजी देखने को मिली। लोअर लेवल से कंपनी का शेयर अराउंड अराउंड यहाँ पर वन प्रतिशत के आसपास, one one two one point five प्रतिशत के आसपास भागता हुआ कंपनी का शेयर देखने को मिला, ठीक है। तो ये क्या यहाँ पर से बहुत ही बड़ी अपडेट है। बाकी यार जो आप लोग टेक्निकल एनालिसिस टीसीएस के बारे में जानना चाहते हो, मतलब कहाँ पर खरीदना है कहाँ पर बेचना है, इसके बारे में डिटेल जानकारी लेना चाहते हो और कंपनी के रिजल्ट को और अच्छे से देखना चाहते हो, तो आप लोगों को यहाँ पर से स्टॉक मार्केट एक्सप्रेस हमारी यूट्यूब चैनल है, वो उसको जाके आप लोग ज़रूर से चेकआउट करना। वहाँ से आप लोगों को टीसीएस के बारे में बहुत सारी जानकारी मिल जाएगी, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। गुड बाय गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.